आज की इस वीडियो में आपको एक genuine news बताने वाला हूँ और वो ये है कि DU regular, SOL और NCweb इन तीनों के जो semester 3 और 5 के बच्चे हैं ठीक है यानि कि जो 3rd semester और 5th semester के जो बच्चे हैं उनके लिए बहुत बड़ी news है कि आपके OB exams होने वाले हैं यानि कि open book exams यानि कि online exams इसकी detailed जो एक पूरी notification की PDF में आपको देखाने वाला हूँ जिससे आपको सब कुछ पता चल जाएगा ठीक है तो वीडियो को आप end तक देखना और Instagram पे आप मुझे follow कर सकते हो आपकी कोई भी query हो आप आके मुझ से पूच सकते हो मेरा username आपकी screen के सामने लिखा हुआ है आप अपनी जानकारी मुझ से आके ले सकते हैं ठीक है अब आपके सामने ये screenshot है ठीक है latest एकदम notification है आप date देख सकते हो यहाँ पे और इसमें लिखा हुआ है कि जो semester 3, 5, 7 ठीक है यह जो semester के बच्चे हैं तो इनका जो exams होने वाला है यहाँ ठीक है exams होने वाले है COVID-19 को देखते हुए तो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि जितने भी बच्चे हैं यहाँ पे SOL से registered, NCWeb से और आपके जितने भी जो regular के बच्चे हैं ठीक है इन सभी के लिए आपको पता है 30 November से exams से start हो रहे हैं और यह जितने भी exams होंगे यह दो shift में होंगे, two sessions में होंगे ठीक है एक दिन के अंदर दो session होंगे two sessions में exams होने वाले including Sundays ठीक है Sunday वाले दिन भी हो सकता है वह यह exam with duration of three hours, तीन गंटे वाले exam होंगे final date sheet आपके आजाएगी first week of November तक final date sheet आपके ठीक है बिलकुल जो final माने जाएगी और क्या है आगे देख लो, देखो COVID-19 की situation को देखते हुए और social distancing और safety और बच्चों की health की परवा करते हुए university OBE करवाने वाली है यानि की online exams आपके online mode से होंगे semester 3, 5 और 7 के लिए और जितने भी essential repeaters है उनके लिए ठीक है 1, 3 और 5 semester के जो essential repeaters है और जो x students है उनके लिए ठीक है और आप किसी भी जगह से attempt कर सकते हो अपने exam को कोई दिक्कत नहीं है online mode में आप कर सकते हो ठीक है as per the selected by them in the examination form for the courses as per date sheet ठीक है जो आपकी date sheet आएगी उसके अनुसार आप अपना अराम से exam दे सकते हो जो OBE की detailed guidelines होगी वो जल्दी ही आपके पास आपको दे दी जाएंगी www.du.ac.in पे आपको मिल जाएगी date sheet जल्दी ही आ जाएगी आपकी final date sheet अगर आनी होगी तो ठीक है और जितनी भी information है आप सिरफ website से ही उसको authentic माने कहीं से भी कोई fake news को असली ना माने ठीक है क्योंकि बहुत सारे social media पे message circulate होते हैं जो की fake होते हैं तो यही आपके लिए जानकारी थी तो ओभी आपको होने वाला है अभी तक का जो final decision है जो latest update है वो यही है ठीक है 29 अ वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए जय हिंद जय भारत धन्यवाद मिलते हैं नेक्स वीडियो में